Hello student, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार ज़रा कमेंट करके कंफर्म करेंगे बच्चा आपका कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। आपकी क्लास लाइव हो चुकी है और बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है आपका क्या बच्चा बॉटनी, जहां से आपके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाने शुरू हो गए हैं। लास्ट यदि मैं आपसे कुछ ईयर्स की बात करूं तो हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आपके बॉटनी से क्वेश्चन पूछे जाने शुरू हो गए हैं। अभी सुबह ही मेरे पास में एक बेसिकली वीडियो आई है जो मैं आपको अपडेट करना चाहती हूँ कि जंतर मंतर पर रेलवे के कुछ जो हमारे छात्र हैं उन्होंने आपका एक धरना प्रदर्शन करना शुरू कर दिया है। तो इससे मैं आपको बेसिकली ये सबसे पहले बोलना चाहूँगी कि प्लीज़ बच्चा, मैं आपसे पहले दिन से ही रिक्वेस्ट कर रही हूँ, हम लोग ट्विटर कंपेन करेंगे, हम लोग आपके साथ खड़े हुए हैं, लेकिन प्लीज़ कोई भी वॉयलेंट रास्ता आप लोग मत अपनाना, लास्ट टाइम वाली गलती मत करना। आपको पता है एट the and बहुत सारे स्टूडेंट को सफ़र करना पड़ा था। सो प्लीज़ जितने भी स्टूडेंट हैं जो आप धरना प्रदर्शन पर गए हुए हैं, आप लोग प्लीज़ सारी चीज़ों का ध्यान रखें कि आपको कोई भी ऐसी गलती नहीं करनी है जिससे आपके फ्यूचर पर कोई इफेक्ट पड़े। एक बार ज़ोरदार तरीके से क्लास को लाइक एंड शेयर करेंगे सारे बच्चे। और जंतर मंतर पर जो आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, यदि आप लोग वहां गए हैं, हालांकि अभी मैंने उसको न्यूज़ को थोड़ा ऑथेंटिकेट तरीके से नहीं देखा है कि वो न्यूज़ आपकी ऑथेंटिक है या नहीं, लेकिन हाँ न्यूज़ आई है तो उसको मैं एक बार पूरा एनालिसिस करके फिर आपके सामने एक वीडियो उस पर बना दूंगी। चलिए, यदि आपको मेरी क्लास अच्छी लगती है और जितने भी बच्चे चैनल पर नए हैं, सो प्लीज़ आप लोग एक बार सारे बच्चे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे और अड्डा 247 की एप्लीकेशन को डाउनलोड ज़रूर करेंगे और मेरे नाम के साथ के लिंक के साथ में करेंगे, तभी आप लोग पीडीएफ आपको मिल पाएगी। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्या है कि लार्जेस्ट जिम्नोस्पर्म प्लांट, सबसे बड़ा आवर्त बीजी पौधा इनमें से कौन सा है? बताइए, सबसे बड़ा आवर्त बीजी पौधा इनमें से कौन सा है? बताइए। सबसे बड़ा। मैम एसएससी सीएचएसएल का रिजल्ट कब तक आएगा? अरे आ जाएगा, ठीक है, टेंशन नहीं लेनी है रिजल्ट विजल्ट की, आप लोग इतनी टेंशन मत लीजिए, वो आपका काम होता रहेगा बैक टू बैक। आप लोग सिर्फ अपना थोड़ा सा यहाँ पर फोकस करेंगे। तो लार्जेस्ट जिम्नोस्पर्म इनमें से कौन सा है आपका? रेडवुड, ठीक है, कौन सा है बच्चा आपका? रेडवुड। निम्न में से कौन सा द्विबीजी पादप है? निम्न में से कौन सा द्विबीजी पादप है? बताइए, इनमें से कौन सा आपका द्विबीजी पादप है? द्विबीजी का मतलब क्या है आपका? डायकोट प्लांट कौन से होते हैं? ठीक है, बताइए, डायकोट प्लांट आपके कौन से होते हैं जिनके अंदर आपके दो कोटिलिडोन्स पाए जाते हैं, वही आपके क्या होते हैं, डायकोट प्लांट होते हैं। यानी जब आप, क्या आ रहा है ये बार बार, आई थिंक कुछ टेक्निकल ग्लिच तो नहीं है ना भाई। जब आप किसी पौधे के बीज को देखें और वो बीज यदि उसका दो हिस्सों में टूट जाए, जैसे कि आम, आम की गुठली, अभी आपका आम का सीजन शुरू हो जाएगा, आम की गुठली को जब आप अंदर तोड़ते हैं तो उसका बीज होता है जो अलग अलग दो हिस्सों में आपका टूट जाता है। तो ये आपका मैंगो क्या है, डाइकोट प्लांट है। Which one of the male reproductive part of flower, which one is the main male reproductive part of flower, जो आपके पुष्प के अंदर जो आपका पुरुष का जननांग भाग इनमें से कौन सा है जो रिप्रोडक्शन में मदद करता है, पेटल्स, ओवरी, ओव्यूल या पोलन ग्रेन्स। तो आपकी पेटल्स किस में पाई जाती हैं, आपके फ्लावर में ही पाई जाती हैं, लेकिन ये आपका फीमेल में काउंट होंगी। ओवरी और ओव्यूल भी आपके कहाँ पाए जाते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, लेकिन पोलन ग्रेन जो होते हैं, पराग कण जो होते हैं, ये आपके फ्लावर के अंदर मेल का रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं जो रिप्रोडक्शन में मदद करते हैं। फूलों में खुशबू इनमें से किसके कारण पाई जाती है? एमटीएस वालों का एनालिसिस चल रहा है एज it is, उससे हमारी क्लास पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि रेलवे और एमटीएस का बच्चा कॉमन नहीं है। रेलवे का बच्चा अलग है, एमटीएस का बच्चा अलग है। सो आप लोग आप लोगों की क्लासेस ऐसे ही कंटिन्यू चलती रहेंगी, आप लोग अपनी क्लास पर फोकस करेंगे। तो क्या बच्चा आपका ईस्टर, ठीक है, आपके फूलों में खुशबू इनमें से किसके कारण होती है, ईस्टर के कारण होती है। एग्जाम्पल ऑफ फॉल्स फ्रूट बताइए, एग्जाम्पल ऑफ फॉल्स फ्रूट, इनमें से असत्य फल का उदाहरण क्या है? थोड़ा सा ब्राइटनेस ठीक कर दो उसकी, ना बहुत ज़्यादा डल हो रही है। एग्जाम्पल ऑफ फॉल्स फ्रूट, ठीक है, देखो फॉल्स फ्रूट की यदि मैं आपसे बात करूं बच्चा, तो फ्रूट जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक आपके ट्रू फ्रूट्स होते हैं और एक आपके फॉल्स फ्रूट होते हैं। यदि फ्लावर के पोलन ग्रेन, यदि फ्लावर के पोलन ग्रेन यानी कि परागकण आपके जो फीमेल का रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ऐसे घुमा दो एक बार इसको, फीमेल का रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ऐसा ही नहीं दिख रहा, सेम ही लग रहा है, वो तो सेम ही लग रहा है। जो भाई कोई देखने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है ना, एक बार बता देना। चलो ठीक है, ठीक है बच्चा। तो आपका क्या है, यदि ये ओवरी के साथ में रिएक्ट करते हैं और यहाँ से यदि रिप्रोडक्शन करके ये आपका कोई फल तैयार करते हैं, इस रिएक्शन से यदि कोई आपका फल तैयार होता है तो इसको हम बोलते हैं क्या, आपका ट्रू फ्रूट। यहाँ से जो फल तैयार होगा वो आपका ट्रू फ्रूट होगा। लेकिन पोलन ग्रेन यदि ओवरी के अलावा, यदि ओवरी के अलावा और किसी भी पार्ट से रिएक्ट करते हैं, फीमेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट यानी किसी और रिप्रोडक्टिव पार्ट ओवरी को छोड़ के, जैसे स्टिग्मा हो गया, स्टाइल हो गया, इनसे यदि रिएक्ट करते हैं तो वहां से जो आपका फल तैयार होगा वो आपका फॉल्स फ्रूट होगा। यहाँ पर ये जो एप्पल है ये आपका फॉल्स फ्रूट का एक एग्जाम्पल है जो सबसे ज्यादा आपके एग्जाम में पूछा जाता है।
निम्न में से कौन से तीन आवश्यक तत्व बीज के अंकुरण के लिए जरूरी होते हैं? यानी यदि आपको बीज को अंकुरित करना है तो इनमें से कौन से मेन तीन कंपोनेंट हैं जो उसके बेसिकली अंकुरण के लिए आवश्यक होते हैं। मैं एमटीएस की क्लास लेती हूँ शाम चार बजे। आज आपका कल की क्लासेस में, कल के एग्जाम शिफ्ट में जो आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं और आज जो आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे उन सबका निचोड़ मैं आपको कराऊंगी कि किस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो किसी भी बीज को आपका क्या बेसिकली अंकुरित होने के लिए पानी, टेम्परेचर और ऑक्सीजन, इन तीनों तत्वों की जरूरत होती है। एक बार लाइक करेंगे यार जिन्होंने लाइक नहीं किया है। पादप के किस भाग को पादपों का फेफड़ा कहा जाता है? यानी कि हम इनमें से लंग्स ऑफ प्लांट किसको बोल सकते हैं? लंग्स ऑफ प्लांट हम इनमें से किसको बोल सकते हैं? It is a humble request to all of you, सारे बच्चे आंसर करेंगे। क्वेश्चन टफ नहीं है जो आप लोग आंसर ना कर पाओ, ठीक है। अगर इस हिसाब से आप लोग यूट्यूब की क्लासेस का आंसर नहीं कर पा रहे हैं तो भाई पेड क्लासेस में तो मैं काफ़ी टफ क्वेश्चन पूछती हूँ, वहां पर आप लोगों की कैसे फिर आपकी मतलब बात बनेगी यार। और एग्जाम में थोड़े से टफ क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। ये तो आप लोगों को एक तैयारी कराई जाती है कि इस तरह का आपका सिनेरियो, इतना तो बेस आपका एटलीस्ट होना ही चाहिए, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर देखो किसको बच्चा, लीफ को। लीफ जो होती है पत्तियां, देखो लंग्स का काम क्या होता है हमारे अंदर, हमारे शरीर के अंदर से, ब्लड के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड निकालना और ऑक्सीजन को इनटेक करना, ये लंग्स का कार्य होता है। तो यहाँ पूछा गया है कि प्लांट के अंदर लंग्स का कार्य कौन करेंगे, तो प्लांट के अंदर बेसिकली गैस एक्सचेंज करने का कार्य कौन करती है, आपकी लीव्स करती हैं, आपकी पत्तियां करती हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मुक्त हुआ गैस किससे आता है, बताइए। जो आपका फोटोसिंथेसिस होता है उसमें जो आपका गैस रिलीज होता है, यानी जो ऑक्सीजन हमें मिलता है वो ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त होता है, पानी से, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफिल या सनलाइट से, बताइए। बैच भाई बिल्कुल आपका 10 मई से शुरू हो जाएगा मेरा बैच, 10 मई से मेरा RRB ALP का बैच शुरू हो जाएगा। तो किसी भी कीमत पर आप लोगों को देखो वैकेंसी बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि बच्चे लगातार एक गुस्से में आना शुरू हो गए हैं, उनके अंदर एक आक्रोश भर चुका है। हालांकि हम सजेस्ट कर रहे हैं, समझा रहे हैं, लेकिन तो बोलते हैं ना कि यार हर किसी की एक लिमिट ही होती है। तो यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी है गवर्नमेंट से कि आप लोग जितना हो सकता है, हमारे पास एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है अच्छा खासा, हमारे पास मैन पावर अच्छी है, एटलीस्ट एक वैकेंसी ज़रूर रिलीज़ करनी चाहिए। नहीं तो बच्चों का आक्रोश है, हम उन्हें समझा सकते हैं लेकिन हम उनका हाथ पकड़ के घर में नहीं बैठा सकते, ये बात शायद समझनी होगी अब। तो क्या बच्चा, ये जो आपको ऑक्सीजन प्राप्त होती है ये किससे प्राप्त होती है, आपको वाटर से प्राप्त होती है। चलिए, प्रकाश संश्लेषण किस में होता है, फोटोसिंथेसिस अकर्स इन, प्रकाश संश्लेषण किस में होता है बताइए, प्रकाश संश्लेषण किस में होता है।
प्रकाश संश्लेषण इनमें से किसमें होता है? दिन में, रात में, दिन और रात दोनों में, या फिर आपका दोनों में से किसी एक में। देखो एक बात देखना, आपका जो एग्जामिनर ठीक मानता है वो मानता है सिर्फ दिन में, लेकिन एक्चुअली में जो आपका फोटोसिंथेसिस होता है वो दिन में भी होता है और रात में भी होता है, लेकिन आपका एग्जामिनर सिर्फ दिन में ही सही मानता है। <coughs> सिर्फ होता क्या है, रात के समय जो आपका फोटोसिंथेसिस होता है उसमें प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा रिलीज करते हैं कंपेयर टू ऑक्सीजन के। ऐसा नहीं है ऑक्सीजन रिलीज नहीं करते। आपने सुना होगा जैसे पीपल के पेड़ को नहीं काटना चाहिए, क्योंकि पीपल का पेड़ रात के समय में भी ऑक्सीजन की अमाउंट ज्यादा रिलीज करता है दूसरे पौधों से। ऐसा नहीं है कि वो पूरी ऑक्सीजन ही रिलीज करता है, दूसरे पौधों के कंपैरिजन में वो आपका ऑक्सीजन थोड़ी ज्यादा अमाउंट में रिलीज करता है। यानी आप ये कह सकते हो कि पीपल और पीपल जैसे कुछ वृक्ष हमें ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा प्रोवाइड कराए जाते हैं, इसीलिए उनको काटने से मना किया जाता है। अब इंडिया में तुम किसी को ऐसे बोलोगे इस पौधे को नहीं काटना है, कौन मानने वाला है? इसीलिए हम क्या करते हैं, थोड़ा बहुत वहां पर अपने रिलीजियस टर्म्स को जोड़ना शुरू कर देते हैं। कोई कहता है भूतों का वास होता है, कोई कहता है कि यहाँ पर आपके देवताओं का वास होता है, जिससे कि ताकि हम उन पौधों को बचा सकें। तो एक्चुअली में क्या होता है आपका दिन और रात दोनों में होता है, लेकिन आपका एग्जामिनर इसको सिर्फ दिन में ही सही मानेगा। ठीक है, चलिए, निम्न में से कौन सा एक जड़ों का कार्य नहीं है? बताइए, निम्न में से कौन एक जड़ों का कार्य नहीं है? जड़ इनमें से किस कार्य को नहीं करती? क्या फोटोसिंथेसिस पानी एब्जॉर्ब करने में मदद नहीं करती? एब्जॉर्प्शन न्यूट्रिशन यानी कि जो मिट्टी से न्यूट्रिएंट मिलते हैं क्या उनको एब्जॉर्ब करने में मदद नहीं करती, या फिर सपोर्ट नहीं देती प्लांट को? सपोर्ट भी देती हैं, न्यूट्रिएंट भी एब्जॉर्ब करने में मदद करती हैं, पानी एब्जॉर्ब करने में भी मदद करती हैं। लेकिन अब यहाँ पर भी मैं आपको समझाना चाहूंगी, फोटोसिंथेसिस की यदि मैं बात करूँ तो दो तरह का होता है। एक होता है पॉजिटिव फोटोसिंथेसिस जो प्रकाश के प्रेजेंस में होता है, और एक होता है नेगेटिव फोटोसिंथेसिस जो आपके प्रकाश के एब्सेंस में होता है। ओके, यानी कि आप ये बोल सकते हो कि नेगेटिव जो आपका फोटोसिंथेसिस है वो बेसिकली आपका कहाँ होता है, जड़ वगैरह में होता है। लेकिन यहाँ भी आपका एग्जामिनर ठीक नहीं मानता क्योंकि वो ऊपर ऊपर से आपको चीज़ों को सिखाना चाहते हैं। तो फोटोसिंथेसिस आप लोग यहाँ पर टिक करके आएंगे, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है वो मैंने आपको समझा दिया है। निम्न में से किसमें सबसे अधिक और ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने की क्षमता पाई जाती है? बताइए, निम्न में से किसमें सबसे अधिक।
ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, ठीक है, परिवर्तित करने की क्षमता पाई जाती है तो किसके अंदर? क्लोरेला के अंदर। किसके अंदर? क्लोरेला के अंदर, ठीक है। एक बच्चा कुछ पूछ रहा है कि मैम जवाब दीजिए। प्रीत, क्या क्वेश्चन क्या है आपका, ये बताइए आप, क्वेश्चन क्या है आपका? एएलपी की वैकेंसी कब तक आएगी? बेटा एएलपी की वैकेंसी के लिए ही सारी लड़ाई लड़ी जा रही है, ठीक है, और हम लोग लगातार आपके साथ ही हैं, आपको सपोर्ट ही कर रहे हैं। आप जो भी जहाँ पर भी प्रदर्शन कर रहे हैं, पहले मैं एक बार उस न्यूज़ को पूरा एक बार रीड कर लूँ, समझ लूँ, फिर उस पर आपका एक सेशन लगा दिया जाएगा, आपको समझा दूंगी क्या आप लोगों को करना है, कैसे करना है, ओके। लेकिन वॉयलेंट और कोई भी हिंसा वाला रास्ता आप लोगों को नहीं अपनाना है, ठीक है। ऐसे पौधे जिन पर एक ही बार फूल आते हैं, बताइए, ऐसे पौधे जिन पर एक ही बार फूल आते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? मोनोकार्पिक। क्या बोलते हैं आपका? मोनोकार्पिक कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पौधे अपने ब्लैंक के माध्यम पोषक तत्वों को अवशोषित करते हैं, बताइए जी। पौधे अपने इनमें से किस हिस्से की मदद से, किस पार्ट्स की मदद से न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करते हैं? तो पौधे जो होते हैं मिट्टी से, रूट्स की मदद से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करते हैं। दालें किसका अच्छा स्रोत होती हैं? दाल के अंदर इनमें से सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या फैट? चलिए बिल्कुल, मोनो शब्द यदि कहीं पर दिखे तो समझ लेना कि भैया मोनो का मतलब आपका सिंगल है। तो क्या बच्चा दाल के अंदर सबसे ज्यादा आपका क्या पाया जाता है? प्रोटीन पाया जाता है। पौधे में शर्करा किस रूप में संश्लेषित की जाती है? पौधे में शर्करा किस रूप में संश्लेषित की जाती है? पौधे में शर्करा किस रूप में संश्लेषित की जाती है बताइए। प्लांट के अंदर जो आपकी कार्बोहाइड्रेट है वो इनमें से किस रूप में पाई जाती है? सेल्यूलोज के रूप में। किस रूप में? सेल्यूलोज के रूप में। Guard cells are present, guard cell इनमें से कहां पर पाई जाती है बताइए। गार्ड सेल पौधों के अंदर गार्ड सेल इनमें से कहां पर प्रेजेंट होती हैं? लीफ के अंदर। कहां पर आपकी लीफ के अंदर प्रेजेंट होते हैं। Curcumin is obtained from, curcumin कहां से प्राप्त होता है? करक्यूमिन कहां से प्राप्त होता है? तो करक्यूमिन कहां से प्राप्त होता है? टर्मरिक से प्राप्त होता है, या आपको हल्दी से प्राप्त होता है। पौधे के रोग का नाम बताइए जिसमें पत्तियां, क्षार, फल सभी प्रभावित होते हैं, बताइए। चलिए बताइए।
पौधे के रोग का नाम बताइए जिसमें पत्तियां, क्षार, फल सभी पार्ट आपके प्रभावित होते हैं, सभी पार्ट आपके प्रभावित होते हैं, तो वो क्या है आपका? Citrus canker. वो बीमारी कौन सी है? सिट्रस कैंकर है, जिसमें पौधे के सारे भाग आपके अफेक्ट होते हैं। सेब का लाल रंग का कारण क्या है, यानी इनमें से कौन सा पिगमेंट पाया जाता है सेब के अंदर जिससे सेब का कलर जो होता है वो आपका रेड होता है, बताइए। यार लाइक का रेशो बहुत ही कम है क्लास में, ये तो मतलब बात जमने वाली नहीं है कुछ। जिन्होंने लाइक नहीं किया है एक बार लाइक जरूर करेंगे सारी क्लास को, ओके। बताइए तो किसमें आपका जो आपका एप्पल का रेड कलर है वो किसके कारण होता है? एंथ्रोसाइनिन। टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन, गाजर का नारंगी रंग कैरेटिन, ठीक है। जेंथोफिल क्या है आपका? यदि किसी भी फ्रूट का येलो कलर इनमें से किसके कारण होता है? जेंथोफिल के कारण। टीटीई की आपकी यही क्लास है और टेक्नीशियन की भी यही क्लास है, क्योंकि science का सिलेबस सब में आपका कॉमन है। Cell wall of fungi is made up of, जो आपकी फंजाई यानी कि कवक जो होते हैं उनकी कोशिका भित्ति इनमें से किसकी बनी होती है? विनीत बता चुकी हूं आपको, 10 मई से नया बैच शुरू होगा टीटी टेक्नीशियन एएलपी सबके लिए, तो सारे बच्चे टीटीई टेक्नीशियन वाले 10 मई वाले बैच में एनरोलमेंट कराएंगे, ओके। चलिए, सेल वॉल ऑफ फंजाई इनमें से किसकी बनी होती है? आपकी काइटिन की बनी होती है। किसकी बनी होती है बच्चा? काइटिन की बनी होती है। लाल मिर्च तीखी होती है किसमें? क्योंकि इसमें उपस्थित होता है। जब तक सारे बच्चे क्लास को लाइक नहीं करेंगे अगला क्वेश्चन नहीं दिखाने वाली मैं। इतनी मेहनत लगती है भाई क्वेश्चन सेलेक्ट करने में, और आप लोग यार मतलब छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, आपको घर बैठे लाइक करना होता है, शेयर करना होता है, दैट्स इट. आपको कौन सा क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं, पीपीटी बनानी है, फॉन्ट आपको सेट करना है, कलर अलग अलग रखने हैं, बच्चे को सुविधा होनी चाहिए, बच्चे की आंखों पर कोई स्ट्रेस नहीं आना चाहिए, हमें वो कलर सेलेक्ट करने होते हैं जो बच्चों की आंखों पर कोई स्ट्रेस ना आपके लेकर आए। पीछे का बैकग्राउंड ब्लैक ही रखना है जिससे कि ताकि बच्चे की आंखों पर कोई स्ट्रेस ना आए। तो आप लोगों को तो कुछ काम करना ही नहीं है, जो छोटे छोटे काम होते हैं यार वो खुद ही कर दिया करो, बोलना क्यों पड़ता है उन सब चीज़ों के लिए ना, बोलना अच्छा ही नहीं लगता भाई। बताइए, लाल मिर्च तीखी होती है क्योंकि उसमें पाया जाता है आपका कैप्सियासिन, ठीक है, कैप्सियासिन के कारण लाल मिर्च तीखी होती है। Iodine is obtained from which algae, इनमें से किस शैवाल या एल्गी से आपको आयोडीन प्राप्त हो सकता है इनमें से, ठीक है, ग्रुप डी ट्रैक मैन के लिए। अरे भैया ग्रुप डी की सारी वैकेंसी रुकी हुई है, हमें भी पता है 1,70,000 वैकेंसी रुकी हुई है, लड़ाई जारी है उन वैकेंसीज के लिए, लेकिन शांत तरीके से, ठीक है। तो क्या बच्चा आपका लैमिनेरिया, लैमिनेरिया आपकी वो एल्गी है जिससे आपको आयोडीन प्राप्त हो सकता है। निम्न में से कौन स्वापोषी है, बताइए, निम्न में से कौन स्वापोषी है? इनमें से आपका कौन सा ऑटोट्रॉप्स मतलब जो अपना खाना खुद बनाते हो, इनमें से आपका कौन है जो अपना खाना खुद बनाते हैं? तो अपना खाना खुद बनाने वाले इनमें से कौन है आपकी एल्गी यानी शैवाल जो होते हैं ये अपना खाना खुद बनाते हैं।
शैवालों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है बताइए? शैवालों की कोशिका भित्ति इनमें से किससे बनी होती है? शैवाल की कोशिका भित्ति इनमें से किसकी बनी होती है? तो शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? आपकी सेल्यूलोज की बनी होती है। किसकी? सेल्यूलोज की। TMV term is related to, TMV शब्द का फुल फॉर्म यदि तुम्हें पता है तो आप एक सेकंड में इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। और ये सारी चीज़ें मैं आपको पेड क्लासेस में बहुत डिटेल्ड में कराती हूँ, आराम से समझाती हूँ। एक्स्ट्रा क्लास लेते हैं आपकी, डाउट क्लास लेते हैं, सारी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं। सो प्लीज़, ठीक है, आप सारे बच्चे तैयारी में लग जाइए क्योंकि वैकेंसी बहुत ज़्यादा डिले अब आपकी नहीं हो सकती है। तो टीएमवी शब्द की यदि मैं आपसे बात करूं तो ये टमैको मोज़ैक वायरस, यानी कि ये आपकी एक ऐसी बीमारी है जो तंबाकू की फसल को अफेक्ट करती है और बेसिकली आपकी एक वायरस से होने वाली बीमारी है। तो ये टीएमवी क्या है? आपका एक वायरस है। Which bacteria is nitrogen fixation bacteria? इनमें से कौन सा बैक्टीरिया आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया कहला सकता है बताइए? तो राइजोबियम, राइजोबियम आपका वो बैक्टीरिया है जिसको हम नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया कह सकते हैं। वर्गीकी के पिता इनमें से कौन से कौन है? या फिर मैं आपसे पूछूं कि बेसिकली आपका टू किंगडम क्लासिफिकेशन इनमें से किसने दिया था? जो लिविंग बीइंग्स है उसका टू किंगडम क्लासिफिकेशन इनमें से किसने दिया था? तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया था? कार्ल लीनियस ने दिया था। एरिस्टोटल को हम लोग फादर ऑफ बायोलॉजी और father of zoology, father of botany यदि पूछा जाए तो थियोफ्रेस्टस साहब। कार्ल लीनियस साहब ने आपके जो लिविंग बीइंग्स हैं उनको दो पार्ट में डिवाइड किया था, यानी एनिमल और आपका किसमें, प्लांट्स में। इसके बाद में आर एच व्हिटेकर ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था। दोनों ही टर्म आप लोग याद रखेंगे। सबसे छोटा जीव इनमें से कौन सा है बताइए? सबसे छोटा जीव इनमें से कौन सा है? तो सबसे छोटा जीव इनमें से कौन सा है? आपका माइकोप्लाज्म है। पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं बताइए, बताइए जी। पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में लेते हैं? तो पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में एक्सेप्ट करते हैं? आपका नाइट्रेट में। मिट्टी के अंदर जो आपके नाइट्रोसोमोनस बैक्टीरिया पाए जाते हैं वही नाइट्रोजन को आपके नाइट्रेट में कन्वर्ट करने में मदद करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या रहेगा। Next question, which plant hormone found in gaseous form? Which plant hormone found in gaseous form? इनमें से कौन सा आपका प्लांट हार्मोन है जो कि गैसियस फॉर्म में पाया जाता है बताइए? कौन सा प्लांट हार्मोन है जो आपका गैसियस फॉर्म में पाया जाता है?
तो कौन सा है भाई आपका एथिलीन। एथिलीन आपका वो प्लांट हार्मोन है जो गैसियस फॉर्म में पाया जाता है और पौधों को नेचुरल रूप से, प्राकृतिक रूप से पकाने में एथिलीन हार्मोन ही मदद करता है, पौधों को नहीं, सॉरी फलों को। चाय का वनस्पति नेम आपका क्या है बताइए, यानी कि जो आपकी चाय होता है, चाय होती है उसका बोटानिक नेम क्या है? चाय का बोटानिक नेम आपका क्या होता है? चाय का बोटानिक नेम आपका क्या होता है? तो आप लोगों का नाम याद रखेंगे साइनेंसिस, ठीक है। क्या होता है आपका? कैम्सेलिन साइनेंसिस आपका क्या होता है, इसका आपका साइंटिफिक नेम होता है। बिना निषेचन के फलों के विकास की तकनीक को क्या कहा जाता है? बिना निषेचन के फलों के विकास की तकनीक को क्या कहा जाता है बताइए। विदाउट फर्टिलाइजेशन यदि आपके पौधों को, यदि आपके पौधों को हमें, देखो एक चीज़ याद रखना, दो मिनट चार मिनट क्लास लेने वालों का कभी एग्जाम क्रैक नहीं होता। वो बच्चा जो पूरी क्लास अटेंड करेगा, या पेड हो या यूट्यूब, पूरे ढंग से मन से बैठेगा, सब कुछ छोड़ छाड़ के बैठेगा, दिमाग को बिल्कुल खाली करके बैठेगा, तभी आप बच्चा कुछ एक्सेप्ट कर पाएंगे, अदरवाइज नहीं कर पाएंगे। मैं क्या किसी से भी नहीं कर पाएंगे आप, ठीक है। तो इस टेक्निक को हम लोग बोलते हैं आपका पार्थिनोकैर्पी, पार्थिनोकैर्पी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समय से पहले पत्तियों का गिरना निम्नलिखित में से किसकी न्यूनतम के कारण हो सकता है? यानी यदि आपकी समय से पहले ही पतझड़ शुरू हो जाता है, तो यदि प्लांट के अंदर फास्फोरस की कमी है तो समय से पहले ही आपका पतझड़ होना शुरू हो जाता है। गेहूं का काला किट्टू रोग इनमें से किसके कारण होता है? गेहूं का काला किट्टू रोग इनमें से किसके कारण होता है? ठीक है, बताइए। और यही क्वेश्चन आपका होमवर्क रहेगा। अब जो भी बच्चे मुझसे बैच में जुड़ना चाहते हैं ध्यान से सुनेंगे आप लोगों को क्या करना है, क्योंकि बहुत बच्चों के मैसेज आ रहे हैं कि मैम एक्स्ट्रा पैसे लग गए हैं या अब हमें रिफंड कराना बहुत मुश्किल होता है। मैं आपको पहले ही यहाँ पर गाइड कर देती हूँ, सो प्लीज़ सारे बच्चे ध्यान से सुनेंगे कि बैच में एनरोलमेंट कैसे कराना है। आप लोग सिंपल गूगल चलाते हैं, अड्डा 247 वेबसाइट को बच्चा आप लोग वहां पर ओपन करोगे, ठीक है। आप लोगों को सिंपल क्या करना है, अड्डा 247 आप लोग वेबसाइट ओपन करेंगे। वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ गवर्नमेंट जॉब एग्जाम आपको ऑलरेडी सेलेक्ट किया हुआ मिलता है। रेलवे इसमें आप लोग सेलेक्ट करेंगे। RRB ALP का बच्चा ये आपका बैच है, ओके। तो ये हमारा बैच है जो आपका एक मेरा science का रिकॉर्डेड बैच भी है रॉकेट science के नाम से, बट इससे भी बेस्ट मेरा दूसरा बैच भी आ चुका है। आप लोग यहाँ पर बच्चा 2169 का आपको ये बैच दिख रहा है जो 10 मई से आपका शुरू होगा। यहाँ पर आप लोगों को एक कूपन कोड लगाना है डिस्काउंट के लिए, बाईस सौ रुपये का दिख रहा है ना, वाई चार सौ छियालीस। जैसे ही आप लोग इसको अप्लाई करोगे, मात्र चार सौ अट्ठानवे रुपये में ये बैच छः महीने की वैलिडिटी के साथ सारे सब्जेक्ट, मैथ्स, रीजनिंग जो भी आपके एग्जाम में आने वाले हैं वो सब इसमें आपके पढ़ाए जाएंगे और मैं इसमें आपको science पढ़ाऊंगी। क्लियर? ये आपका एएलपी और टेक्नीशियन का है। आई प्रेफर रेलवे का महापैक। क्यों मैम आप रेलवे का महापैक बोल रहे हो, ये तो अड़तालीस सौ रुपये का है। लेकिन देखो, जब आप बाई नाउ पर क्लिक करोगे और कूपन कोड लगाओगे वाई चार सौ छियालीस, वाई चार सौ छियालीस कोड इसीलिए बनाए होते हैं जिससे आपको डिस्काउंट मिले, और किसी कोड से आपको डिस्काउंट नहीं मिलेगा। यदि आपको कोई कॉल करके कुछ भी बोलता है सो प्लीज़ आप लोग स्ट्रिक्टली बोलना सीखिए कि नहीं हम यही कोड अप्लाई करेंगे, क्योंकि बाद में पैसा लगने के बाद बहुत सारे ऐसे आपके फ्रॉड लोग होते हैं जो नंबर निकाल लेते हैं आपका और स्टूडेंट को परेशान करते हैं। सो प्लीज़ ऐसा ना करें आप लोग। मात्र आपको ग्यारह सौ तीन रुपये में, बल्कि एप्लीकेशन से एक हज़ार में ही मिल जाएगा। यदि आप मेरे नाम के साथ में लिंक लगा हुआ है एप्लीकेशन का, वहां से परचेज करेंगे एक हज़ार रुपये में मिल जाएगा। Group D test series, NTPC, इन सब की तैयारी, टीटीई टेक्नीशियन, एग्जाम पैटर्न यदि बदलता है उसके नए बैचेस ऑटोमेटिकली एक साल तक रेलवे के महापैक में आपको मिल जाएंगे। आई प्रेफर रेलवे का महापैक ही लेना, ठीक है। अब चलिए, यदि किसी को केमिस्ट्री पढ़नी है, हालांकि वो क्लास आईसीएआर की है, बट आपको पैरेलली यदि केमिस्ट्री के क्वेश्चन करने हैं तो आप लोग नेक्स्ट क्लास में स्विच ऑन कर सकते हैं। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।